आज में लेकर आई हूँ आप सभी के लिए बहुत ही डिलीशियस फॉक्स्टेल मिलट की इडली रेसिपी शुरू करने से पहले अब तक अगर आप सभी ने मेरे इस चैनल को लाइक ने किया है तो जल्दी से मेरे इस चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और ज्यादा ज शेयर करें ताकि मैं अपनी रेसिपी ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सकूँ अपने सवाल और सुझाओ मुझे कमेंट बॉक्स में लिखे तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं इन कप फॉक्स्टेल मिलेट एक चम्मच उसमें मेठी की सीड्स और एक कप पुरत की दाल और एक बावल पोहा इन सभी को एक ग्रैंडर जार में अच्छे से पीस लेंगे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे आठ से दस घंटे के लिए फर्मेंटेशन के लिए रब देंगे आठ से ड़त घंटे के बाद ये फर्मेंटेशन हो चुका है अब हम इसमें एक चम्मच नमच डालेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे इडली के मोल्ड को हम ग्रीस कर लेंगे और उसमें अब ये बैटर पोर करेंगे इडली के साचे में इसे रख देंगे डस मिनट के लिए पकाएंगे और हमारी इडली बनकर तयार है बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही टेस्टी और हेल्दी ये फॉक्स्टेल मिलट की इडली इसे मैंने सांबर और चट्मी के साथ सर्व किया है आशा करती हूँ आप सभी को मेरी ये रेसिपी जरूर पसंद आई होगी मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जरो ऑदे मता हुआ से अपत्रेग्यों भी जरो ँवत्व भी जरूर पसेटाशने हैं ये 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 वीजिन पुर्स को में अबड़ाद की इडियों ये बाई ये प्द्रrän को में पहले चिंद्रीशने की लिए हाँ